Jai Hind साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं इंडियन नेवी के बारे में। साथियों, इंडियन नेवी का अभी न्यू नोटिफिकेशन निकला हुआ है, जारी कर दिया गया है इंडियन नेवी में। यदि साथियों आप ट्वेल्थ पास हो, ट्वेल्थ पास और साथियों आपका यदि पीसीएम ग्रुप या फिर बायो था तो आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहले मैं आपको बता दूं साथियों कि इसका भी शॉर्ट नोटिस जारी हुआ है। अभी इसका जो नोटिफिकेशन है मैं आपको बताऊंगा कि कब जारी हुआ था और कब बताया गया है इंडियन नेवी के ऑफिशियल वेबसाइट पर कि इसका न्यू नोटिफिकेशन कब आना है करके, इसका ऑनलाइन फॉर्म कब कब अप्लाई होना है करके। ठीक है साथियों, इसकी पूरी ए टू जेड जानकारी मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर देने वाला हूं, तो आप मेरे चैनल पर शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा। मैं इस वीडियो पर पूरी जानकारी आपको इंडियन नेवी के बारे में देना दूंगा। साथ ही सबसे पहले आपको बता दूं इस बार इंडियन नेवी में AA, SSR और MR की वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। ठीक है साथियों, इसकी पूरी प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या क्या क्वालिफाई, क्या क्या क्वालिफिकेशन लगना है, क्या एलिजिबिलिटी है और उसका क्या सिलेबस रहने वाला है, कितने अंक का आपका पेपर आने वाला है। ठीक है साथियों, तो चलिए दोस्तों मैं आप स्टार्ट करता हूँ वीडियो को। तो सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा साथियों कि इसका जो नोटिफिकेशन अपकमिंग में है, आपको ये दिख रहा होगा इंडियन नेवी अपकमिंग नोटिफिकेशन करके। इसका भी शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हुआ है। इसका पूरा नोटिफिकेशन जैसा ही आएगा तो मैं इसके बारे में एक और वीडियो बना दूंगा। तो इसका ऑफिशियली जो नोटिफिकेशन वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। तो सबसे पहले नोटिफिकेशन रिलीज़ की बात करें साथियों, इसमें जो इंडियन नेवी की वेबसाइट पर वहाँ पर आप जाइएगा, वहाँ पे यहाँ वहाँ पे आपको फ्रंट में ही दिखेगा कि इसका जो नोटिफिकेशन है छब्बीस अप्रैल को तीस अप्रैल के बीच में जारी हो होना है करके। ठीक है साथियों, आप इंडियन नेवी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना, वहाँ पर आपको दिख जाएगा। ऑनलाइन डेट की बात करें साथियों तो उसमें दिखा हुआ है इंडियन नेवी की वेबसाइट पर कि इसका जो फॉर्म है छब्बीस अप्रैल से तीस अप्रैल के बीच में आ जाएगा, इसका ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा करके। सबमिशन आप लास्ट डेट बता दें तो आपको जब ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे तो आपको दस दिन का टाइम दिया जाएगा AA और SSR में, और MR में फाइव दिन का आपका टाइम दिया जाएगा। ठीक है साथियों, अभी इसका एग्जामिनेशन रिजल्ट, पीएफटी और मेरिट लिस्ट अभी कोई अभी अवेलेबल सून है करके। ठीक है साथियों, अब हम क्वालिफिकेशन की और एज लिमिट की बात कर लें तो सबसे पहले AA की बात कर लेते हैं, आर्टिफिशियल अप्रेंटिस की बात कर लेते हैं। तो इसमें आपका ट्वेल्थ पास होना बहुत ही ज़रूरी है और साथियों आपका पीसीएम ग्रुप होना ज़रूरी है। पीसीएम नहीं साथियों, इसमें AA पर आपका बायो बायो होना बहुत ही ज़रूरी है, जिसमें आपका केमिस्ट्री और बायो और कंप्यूटर साइंस का नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है साथियों, और जो आपका जो है इन सभी में साठ परसेंट होना ज़रूरी है, तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं SSR के सीनियर सेकेंडरी रिक्वायर्ड के बारे में। ठीक है साथियों, इसमें आपका ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। ठीक है साथियों, इसमें आपका पीसीएम ग्रुप होना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होना बहुत ही ज़रूरी है, तो ही आप इसको अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो जिसका नहीं है वो अप्लाई नहीं कर सकता। और साथ में ही आपका कंप्यूटर साइंस भी होना ज़रूरी है, आपका कंप्यूटर नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है, तो आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है साथियों, अब लास्ट में है MR मैट्रिक रिक्वायर्ड का। साथियों इसमें आपका जो है वो टेंथ पास भी चल सकता है, एम आर में टेंथ पास आपका चल सकता है, टेंथ ट्वेल्थ पास चल सकता है किसी भी सब्जेक्ट। ठीक है साथियों, मैंने आपको बता दिया हूँ कि इसमें आपका पीसीएम ग्रुप होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आप अप्लाई कर सकते हो, और बायो भी होना ज़रूरी है तो आप अप्लाई कर सकते हो। जिसका पीसीएम ग्रुप नहीं है वो अप्लाई नहीं कर सकता। एज लिमिट की बात कर ले तो आपका जो एज होना चाहिए सोलह से उन्नीस ईयर के बीच में होना चाहिए। एक और मैं आपको बात बता दूं साथियों कि ये जो एज है आपकी बढ़ भी सकती है कि कोविड नाइन्टीन के चलते बहुत लोगों की एज जो निकल गई है तो उनको मौका मिल सकता है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है, तो आपका जो एज है बढ़ भी सकता है। ठीक है साथियों, अब हम बात कर लेते हैं इसमें फुल सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होने वाला है, फिर पीएफटी होगा, फिर मेडिकल टेस्ट और लास्ट में आपकी मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं इसमें एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। तो साथियों जो आपका NAVY SSR का जो रहेगा सब्जेक्ट रहेगा, इसमें इंग्लिश, मैथमेटिक्स, जनरल अवेयरनेस और जनरल साइंस आपका रहने वाला है। सौ मार्क्स, सौ सौ क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं, सौ मार्क्स का, और आपका टाइम दिया जाएगा साठ मिनट। ठीक है साथियों, अब हम बात कर लेते हैं एम आर की। जो M R M R post है उसकी बात कर लेते हैं तो उसमें जो आपका सिलेबस रहने वाला है साइंस और मैथमेटिक्स रहने वाला है और जनरल अवेयरनेस पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे जनरल साइंस और मैथमेटिक्स के, और पच्चीस क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के रहने वाला है। टोटल क्वेश्चन आपके पचास मार्क्स का होने वाला है। ठीक है साथियों, तो ये था पूरा इसका सिलेबस। अब हम बात कर लेते हैं इसे फिजिकल टेस्ट के बारे में। तो साथियों आप सबसे पहले आपका 1.6 किलोमीटर ग्राउंड होने वाला है, जिसको मैं आपको क्वालिफाई करना है सेवन पॉइंट सेवन मिनट में आपको क्वालिफाई करना है। साथियों साथ ही में आप साथ ही साथियों आपका इसमें बीस स्क्वाट उठक बैठक होने वाला है, स्क्वाट तो दस बीस स्क्वाट होने वाला है और दस पुशअप होने वाला है। ठीक है साथियों, तो ये था इसका। अब हम मेडिकल टेस्ट की बात कर लेते हैं। तो मेडिकल टेस्ट में साथियों आपका पहले पूरा मेडिकल होगा, उसके बाद जो आपका हाइट लिया जाएगा one seventy one fifty seven height आपका होना बहुत ही ज़रूरी है, और चेस्ट आपका फाइव इम्प्रेशन होना चाहिए, जितना भी उतना लिया जाएगा, और फाइव इम्प्रेशन होना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है साथियों, और हम बात कर लेते हैं अब इसके आ, मेडिकल के बारे में। तो सबसे पहले आपको बता दूं साथियों कि इस आपको जो आइज़ होनी चाहिए सिक्स बाई सिक्स की होना ज़रूरी है, और सिक्स बाई नाइन भी चल सकती है, बेटर आइज़ सिक्स बाई सिक्स ही रहना चाहिए। विथ ग्लासेस में सिक्स बाई सिक्स और ब्रो साइज़ रहना चाहिए सिक्स बाई सिक्स। ठीक है साथियों, तो और टाटू आपका नहीं होना चाहिए आपके हाथों पर, यहाँ पे दिया हुआ है साफ निर्देश आपको दिख रहा होगा साथियों कि इसमें टाटू नहीं होनी चाहिए। ये है छोटा मोटा चल सकता है पर ज़्यादा बड़ा टाटू नहीं होना चाहिए। ठीक है साथियों, तो ये था उसका पूरा नोटिफिकेशन। तो साथियों अब मैं इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन आपको दिखाने वाला हूँ। साथियों आप जो स्क्रीन पर देख रहे हो इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है। साथियों देखिए यहाँ पर इंडियन आर्मी में जब ये नोटिस जारी किया था तब ये यहाँ पे दिया हुआ है application wind down for salaries entry AA एक सौ पचास, इसमें एक सौ पचास SSR दो दो हज़ार इक्कीस batch is likely to open from छब्बीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस टू तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस। इसमें ओपन डेट दी हुई है कि आपका जो वैकेंसी है नेवी का वो छब्बीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस के बीच में जारी कर दिया जाएगा। ठीक है साथियों, तो ये इसका पूरा नोटिफिकेशन था। तो I hope आपका वीडियो पसंद आई हो साथियों। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और ऐसे ही वीडियो की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। ठीक है साथियों। Jai Hind.